अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सुबह सुबह उठी मैं अपने बेटे को स्कूल भेजा, उसको नाश्ता करा के फिर अपनी तैयारी की, थोड़े से अपने कपड़े चेंज किए, फिर अपने पाँव पे लगाई स्किन वाइट क्रीम, फिर मोज़े चढ़ा दिए और साथ ये पंपियाँ पहन ली मैंने, क्योंकि काम शुरू करना होता है तो मुझे फ़ौजी की तरह पहले रेडी होना होता है, फिर साथ ही मैं काम शुरू करती हूँ। तो ऐसे मैं तैयार हो गई, फिर मैं अपने बच्चों के कपड़े निकाल लिए, उनको प्रेस करके रख दिया। साथ ही मेरी बेटी उठ गई थी, मैंने उसको भेजा वाशरूम ब्रश करने के लिए। फिर मैंने बनाया नाश्ता, आटा नहीं गूंदा मैंने, तो इस तरह बैटर बना के मैंने पराठे बना लिए, थोड़ा सा नमक ऐड किया, इसमें थोड़ा सा नीम गर्म पानी डालूँगी दो चम्मच, और फिर ये बनेंगे पराठे। तो अभी मैं ऊपर हूँ क्योंकि बच्चे ऊपर सोए होते हैं, तो साथ ही इनको मैं यहाँ पे नाश्ता करा के फिर नीचे जाती हूँ, फिर बाकी काम नीचे जाके करना होता है। तो थोड़ी सी मुश्किल होती है, बस अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे सबके लिए और मेरे लिए भी। तो ये एक पराठा था तो उसके ऊपर मैंने ऐसे आमलेट बना दिया। तो अपनी तरफ से मैंने वीडियो लगाई हुई थी और बाद में मैंने जब देखा तो वीडियो ऑफ थी और मैं अपनी तरफ से उसको कैप्चर कर रही थी। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, फिर कभी। तो यहाँ मैंने पराठे रख लिए और गर्मी बहुत थी और बिल्कुल चाय पीने का मूड नहीं था, तो आज मैंने जूस रख लिया, साथ अपने बच्चों को खिलाया। मेरा बड़ा बेटा स्कूल गया हुआ है और यहाँ मेरी बेटी कुछ भी नहीं दिखा रही, वो सुबह उठ के फीडर पी लेती है। तो मेरा थर्टीन मंथ्स का बेबी है, साथ साथ मैं उसको भी खिला रही हूँ। उसके बाद मैं आई किचन में, तो किचन को किया साफ़। किचन तो नहीं है, ये एक रूम था, तो उसमें ये मैंने थोड़ा सा रखा हुआ है अपना सिस्टम। तो इस तरह सारी सफाई सफाई करके सारा फर्नीचर साफ़ किए। सुबह उठो तो काम करना शुरू करो, सारा दिन ऐसे ही गुजर जाता है क्योंकि आदत ऐसी हुई है कि गंद से बिल्कुल एलर्जी है। ये मेरी नमाज़ की चादर तो पड़ी हुई थी तो मैंने उसको संभाला, सारे गंदे बर्तन इकट्ठे किए। टोकरी में यहाँ सिंक वगैरह मेरे पास तो नहीं है, तो बाहर जाके मैं सारा कुछ धो लेती हूँ। इस तरह डाइनिंग सारे साफ़ करके, इस डाइनिंग का भी मैंने ना कवर लाना है जल्दी इंशाल्लाह लाऊंगी। वॉइस ओवर करते करते साथ टेक्स्ट भी आ रहे हैं। चले सारा कुछ क्लियर हो गया। तो ये छंड छाड़ के मैंने सफाइयाँ की। रोज़ सफाइयाँ करो, रोज़ ही गंद होता है, क्या करें अब, बसते घर में तो होता ही है। सारी सफाई सफाई कर ले।
तो यहाँ बाहर कुछ बर्तन पड़े थे तो मैंने टोकरी यहाँ पे रख ली थी। फिर बाहर रख के आऊँगी और टेबल को भी साफ़ कर लेंगे। बच्चे खेल रहे थे बाहर और जो मेरा बेटा वो क्रॉलिंग करता है तो उससे ही उसने अपना हाल बिगाड़ा हुआ था। मैंने कहा पहले मैं सारा काम ख़त्म करूँगी, फिर उसको साथ सुलाऊँगी, साथ खुद भी थोड़ी देर रेस्ट करूँगी। ये दिन का टाइम है, मेरा बेटा अभी स्कूल से वापस नहीं आया तो उसके आने से पहले मैंने कहा कर लूँ। सारी शीट्स भी मैंने चेंज की है, चादरें चरपाइयों की। हॉल में मैंने चरपाइयाँ ऐड की हुई इंशाल्लाह जल्दी ही पता चले कि किधर रहना क्या करना, तो इंशाल्लाह अपना घर भी डेकोरेट करूँगी सोफ़े शोफ़े लगा के। मैं थर्ड फ्लोर पे हूँ, नीचे दो फ्लोर हैं, तो जो सोफ़े वगैरह वो हमने गेस्ट रूम में रखे हुए हैं जो फ़र्स्ट फ्लोर पे है। तो यहाँ हमने चरपाइयाँ रखी हुई हैं। सेकंड फ्लोर पे मेरी जेठानी होती है तो उन्होंने अपने फ्लोर पे रखी हुई हैं। और यहाँ मैंने ये बेबी कॉट की हशरात देखे तो यहाँ पे तो कुछ कपड़े थे वो मैंने इधर रखे। मेरी बेटी बार बार कैमरे के आगे आ जाती है तो मैंने उसको बोला आप थोड़ी देर बाद खेल लो, मैं ज़रा व्यूअर्स को दिखा दूँ कि मैं क्या करती हूँ और कैसे करती हूँ, इतना कुछ ख़ास नहीं। तो ये इसकी सफाई मोटी मोटी की मैंने, इतना क्लियर नहीं किया क्योंकि मैं रोज़ ही साफ़ करती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों ने यहाँ पे बैठना होता है, खेलना होता है, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ये रोज़ ही साफ़ करूँ इसको। तो एक खिड़की भी साफ़ कर दी, वहाँ मेरे बेटे ने चॉकलेट लगाई हुई थी, तो ये थोड़ा सामने सामने से मैंने ग्रिल भी साफ़ की। फिर ये रूम देखें जहाँ हम सोते हैं, मैं और मेरे तीन बच्चे। हस्बैंड मेरे तो घर नहीं होते, फिर हम यहाँ सोते हैं। तो ये मैंने ना एक रखा हुआ है बॉक्स सा, उसके अंदर मैं ऐसे डाल देती हूँ कंबल वगैरह, क्योंकि मैंने इस रूम में अलमारी नहीं रखी हुई, आगे रूम छोटा सा था तो अलमारी जो है मैंने जिस रूम में किचन है साथ उसके एडजस्ट किया हुआ है। तो ये बेडशीट साफ़ कर लूँगी मैं और उसको एडजस्ट करूँगी। ये ड्रेसिंग टेबल पे आई हूँ, इतना ख़ास कोई ऑर्गेनाइज़ नहीं किया हुआ मैंने इसको, इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ करेंगे। बच्चे खेल रहे थे साथ साथ और मैं काम कर रही हूँ। यहाँ से झाड़ू निकाल लूँ, फिर कूलर को एडजस्ट किया यहाँ पे।
ये सारा क्लियर हो गया मेरा हॉल। माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह जल्दी जल्दी काम ये मेरे बेटा देखिए यहाँ पे रुल रहा है। इसको मैंने कपड़े वगैरह चेंज कराए, नहलाया पहले मैंने इसको, फिर मैंने इसको दिया बोनीसन। इससे माशाल्लाह इसको नींद भी अच्छी आती है और हाज़मा भी ठीक रहता है।